नमस्कार, मैं हूँ संजीव श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं 4 PM news network. नेता प्रतिपक्ष बनने के बाद राहुल गांधी एक्शन में हैं। संसद में हमने उनका प्रदर्शन देखा और संसद के बाद वे सड़क पर उतरे हुए हैं। लगातार अलग-अलग राज्यों में वे जा रहे हैं, जो पीड़ित हैं, अलग-अलग घटनाक्रम जो देश में चल रहे हैं, हो रहे हैं, वे वहां पहुंच रहे हैं और उसके साथ-साथ उनका जो लोगों से जुड़ाव है, उनके प्रति जो प्यार या स्नेह है, वो साफ प्रदर्शित हो रहा है कि लोगों की उम्मीद, आस अब कहीं ना कहीं राहुल गांधी होते चले जा रहे हैं। राहुल गांधी आज अपने जो दौरों का उनका दौर चल रहा है, क्रम चल रहा है, उसी क्रम में आज असम और मणिपुर में है। असम में बाढ़ पीड़ितों से उन्होंने मुलाकात की है। वो असम जहां डबल इंजन की सरकार है, हेमंत बिस्वा शर्मा बड़े मुखर लीडर हैं, कभी कांग्रेस में होते थे और आज वो भारतीय जनता पार्टी का हिस्सा हैं और निरंतर वे प्रहार कांग्रेस पे करते हैं। और याद होगा हमारे दर्शकों को कि जब राहुल गांधी यात्रा लेकर निकले थे, न्याय यात्रा थी, इसके पहले वो जब एक बार और उन्होंने पहुंचने की कोशिश की थी, तब भी वहां बहुत कुछ हुआ था और सरकार ने काफी राहुल गांधी को रोकने का प्रयास किया था, लेकिन रुके नहीं थे राहुल गांधी। अब वो नेता प्रतिपक्ष हैं और संवैधानिक पद है, तो बहुत सारी बाध्यताएं सरकारों की होती हैं। तो आज तो कोई टकराव या वैसे ही स्थिति नहीं है जो पिछली बार हमने देखा था असम में। उन्होंने बाढ़ पीड़ितों से मुलाकात की और मणिपुर में जो कैंपों में रह रहे हैं, साल भर से मणिपुर अस्थिर है, जलता रहा, कुछ छिटपुट शांति हम कह सकते हैं। प्रधानमंत्री अभी वहां नहीं पहुंचे हैं, लेकिन राहुल गांधी दूसरी मर्तबा वहां है और वे अभी निरंतर मेल मुलाकातें कर रहे हैं। जब हम ये कार्यक्रम कर रहे हैं इस वक्त भी अभी राहुल गांधी का दौरा चल रहा है, जारी है और निकल कर यही आ रहा है कि जैसा मैंने कहा कि आस और उम्मीद जो राहुल गांधी में लोग देख रहे हैं, वो वही उन्होंने बड़े आत्मीयता के साथ जो उनकी कठिनाइयां, उनकी मुश्किलें, वो राहुल गांधी के समक्ष रखते चले जा रहे हैं और वो मानकर चल रहे हैं कि उनकी आवाज को बुलंद करने का जो एक बीड़ा उठा रखा है राहुल गांधी ने, वो कुछ और तेजी से, तीव्रता से प्रदर्शित होगा, नजर आएगा। तो हम आज इसी विषय पर बात करेंगे। हमारा जो ये दो बजे का नियमित कार्यक्रम होता है, इसमें हमारे साथ जुड़ते हैं श्री अखिल स्वामी साहब। प्रोफेसर अखिल स्वामी साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। दर्शक जानते हैं कि प्रोफेसर अखिल स्वामी साहब बड़ा बेबाकी से अपनी राय प्रकट करते हैं, देश भर पे निगाह नजर रखते हैं। शुरुआत करूंगा अखिल सर, ये जो दौरा है आज का राहुल गांधी जी का, चाहे वो असम हो और चाहे मणिपुर हो, बेहद बेचैनी होगी सरकार में, खासकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और पूरी की पूरी उनकी टीम तो बेचैन होगी ही होगी, और वो हेमंत बिस्वा शर्मा जिनका मैंने जिक्र किया, वो भी बेहद बेहद परेशान हैरान होंगे कि अब क्या कुछ जवाब दिया जाए, कैसे यहाँ जो राहुल गांधी आवाज बुलंद कर रहे हैं और जनता के जो दुख दर्द हैं जिन्हें उस सरकार को सुनना चाहिए, प्रधानमंत्री तो अब तक मणिपुर नहीं पहुंचे। आपकी प्रतिक्रिया सर?
देखिए संजीव जी, मुझे ऐसा लगता है कि जितनी भी पृथ्वी में आसुरिक शक्तियाँ हैं वो सारी परेशान होंगी और जितनी दैवी शक्तियाँ हैं वो खुश होंगी। एक पिक्चर, उसका नाम तो मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन उसमें अनिल कपूर देश का नेता बनता है। जब वो देश की जनता की परेशानियों से त्रस्त हो जाता है, देखता है कि गरीब लोगों को किस प्रकार से परेशान किया जाता है, तड़पाया जाता है, तो अनिल कपूर एक जननायक की तरह उभरता है। और वो पिक्चर का मुझे थोड़ा सा अंश याद है कि नेता देखिए होना कैसा चाहिए, नेता ऐसा होना चाहिए। मुझे तो ऐसा लगता है कि सुबह तीन बजे भारतीय जनता पार्टी के जितने बड़े-बड़े नेता हैं उनकी नींद खुल जाती होगी। उन्हें लगता होगा कि आज सुबह चार बजे राहुल गांधी नहा धो के तैयार होके कहां जा रहे हैं और कहां पीड़ितों से मिल रहे हैं। देखिए राहुल गांधी ने वास्तविकता में, मैं कल्पना नहीं कर सकता ऐसे नेता की, जैसे मैं कल्पना नहीं कर पाता हूं। मैं कभी-कभी सोचता हूं संजीव जी, शायद आप भी सोचते हो और देश के बहुत सारे लोग सोचते हो कि पृथ्वी में महात्मा गांधी जैसा व्यक्ति भी पैदा हो सकता है।
सर। बिल्कुल।
सोचिए, बैरिस्टर, पढ़ा लिखा व्यक्ति, जीवन के सारे आनंद उठा सकता था और वो आनंद पूरे जीवन पर्यंत एक धोती में रहा।
सर।
सफाई खुद करता था, सारे काम खुद करता था, दलित बस्तियों में जाके उनके टॉयलेट्स को साफ किया करता था। ऐसा व्यक्ति की कल्पना करना बड़ा मुश्किल होता है, ऐसा व्यक्ति कैसा होता है। मैं सच बता रहा हूं संजीव जी, आप भी महसूस करते होंगे, आपके श्रोता दर्शक भी महसूस करते होंगे।
बिल्कुल, बिल्कुल।
देखिए हम लोग नौटंकी कितनी कर लें,
सर।
लेकिन जिस प्रकार से राहुल गांधी राजमिस्त्रियों के साथ जाके बैठ जाते हैं, कुलियों के साथ बैठ जाते हैं, कुलियों की शर्ट पहन लेते हैं, कुलियों से गले मिल लेते हैं, भाई आदमी तो कमाल का है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
ऐसा नेता तो मैं सपने में भी कोई नहीं सोच सकता ऐसा नेता होगा। देखिए वास्तविकता में आज जितने भी बुझे हुए दिल हैं, जितने भी रोते हुए दिल हैं, अपने कंधे पे सबके आंसुओं को पोंछने वाला और उसको सहारा देने वाला महात्मा गांधी के बाद विश्व में अगर कोई दूसरा आदमी हुआ है तो राहुल गांधी हुआ है। और देखिए मेरा सौभाग्य है संजीव जी, मैं अपना सौभाग्य मानता हूं, क्योंकि मेरे को कभी-कभी बड़ा दुख होता था कि मेरा जन्म उन्नीस सौ बावन में क्यों हुआ, महात्मा गांधी को मैं देख क्यों नहीं पाया, उनको स्पर्श क्यों नहीं कर पाया। लेकिन मैंने राहुल गांधी को स्पर्श कर लिया, उनसे हाथ मिला लिया और मेरे जीवन की आकांक्षा पूरी हो गई कि मैं चलो महात्मा गांधी को नहीं देख पाया, कम से कम राहुल गांधी के साथ ढाई घंटे बैठ लिया और उनके हाथ से हाथ मिला लिया और उस आदमी के जो एक महात्मापन होता है एक आदमी के अंदर, उसको मैंने महसूस किया।
जी, जी।
आसाम के अंदर 24 लाख लोगों, लोग जो हैं बाढ़ पीड़ित हैं, कितने लोगों की मौत हो चुकी है, वो वहां पहुंच गया।
बिल्कुल।
मणिपुर में पीड़ितों के पास पहुंच गया, हाथरस में पहुंच गया, गुजरात में पहुंच गया, गेमिंग जोन के अंदर जो लोग बेचारे जिनके परिवार के लोग मरे उनके आंसू पहुंचने पहुंच गया, मौरवी में पहुंच गया।
मतलब ऐसा व्यक्ति और क्या एनर्जी है इस आदमी में, ऐसी एनर्जी जैसे वो गोदी मीडिया वाले मोदी जी से पूछा करते थे कि साहब आपके अंदर इतनी एनर्जी क्या आती है, आप क्या खाते हैं क्या पीते हैं।
यस।
अब मुझे इच्छा हो रही है, मैं तो चलिए यूट्यूब चैनल में बैठता हूं और 4PM में ज्यादा बैठता हूं, मैं राहुल गांधी से मिलूं, ये मूर्खतापूर्ण प्रश्न वैसे पूछना तो नहीं चाहिए, लेकिन मेरे को ये लगता है कि वो आदमी करता खाता क्या है, इसे इतनी शक्ति कहां से मिलती है।
यस।
और संजीव जी, वास्तविकता में जिस आदमी के परिवार में दो दो तीन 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 प्रधानमंत्री रहे हों, जो सारी राजसी सारे जितने भी सुविधाएं उसका भोग कर सकता रहा हो, जो विदेश में जाके कहीं भी सेटल हो जाता हो, जिसको इतना ज्यादा मानसिक रूप से परेशान किया गया हो, जिसको इतना प्रताड़ित किया गया हो, बदनाम किया गया हो, तड़पाया गया हो, केस लादे गए हो, पार्लियामेंट की सीट छीन ली गई हो, ऐसा स्थिर प्रज्ञ मैंने अपने जीवन में यह पहला व्यक्ति देख रहा हूं। मैं अतिशयोक्ति नहीं कर रहा हूं, शिक्षक हूं और मैं छात्रों को और युवाओं के चरित्र को, उनके व्यवहार का मेरे को अनुभव है बहुत लंबा, और मैंने बहुत बच्चों के चरित्र का विचरण और विश्लेषण किया है। लेकिन राहुल गांधी जैसा वास्तविकता में राजनीति में ऐसे आदमी की कल्पना करना बहुत मुश्किल है। और मेरा सौभाग्य है कि मैंने राहुल गांधी जैसे व्यक्ति के साथ बैठा हूं, उनको देख रहा हूं, और मेरे लिए यह बहुत सुखद संकेत है। तो आज हिंदुस्तान के अंदर नहीं, विश्व के अंदर दुखियों के, दुखियारों के आंसू पोंछने के लिए अगर कोई व्यक्ति है तो वो राहुल गांधी है। मैं चमचागिरी नहीं कर रहा हूं, मेरे को कोई फायदा नहीं है राहुल गांधी से, मेरे को कोई लेना देना है ना, मैं कभी उनके पास जाऊंगा ना मेरे को कोई मतलब है। मैं केवल एक शिक्षक के रूप में राहुल गांधी के व्यक्तित्व को एक ऐसे व्यक्ति के रूप में देख रहा हूं जो बड़े-बड़े महात्माओं और महापुरुषों के अंदर होता है।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। आपने जो बात की अखिल सर, वो फिल्म थी नायक। एक दिन का सीएम होता है अनिल कपूर और वो दुख दर्द देखता है तो उसका भी मन भर आता है और कैसे हम हल कर दें। हम देख रहे हैं कि ये जो तीसरी पारी है, इस तीसरी पारी में उन्हें जो पद मिला है उसको जीना चाहते हैं। लोगों के जो वास्तविक जो उनका जो दुख है, दर्द है, उसको उठाने का आपने जो बात की, हम देख रहे थे। देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आज तक मणिपुर नहीं पहुंचे हैं। तमाम वो अभी बड़ी मुश्किल से उनके मुख से निकला जब राहुल गांधी ने संसद में जो प्रहार किए या जो इंडिया ब्लॉक ने उठाया मामला मसला, तब थोड़ा सा मुंह से निकला, लेकिन आज तक नहीं गए। अ, मैं सर दो तीन वीडियो हैं वो दिखाना चाहूंगा दर्शकों को, फिर मैं आपसे सवाल करूंगा। एक तो मैं वो मणिपुर में देखिए क्या जो हम बात कर रहे थे कि वो बड़े एक उसको बड़ा विश्वास है कि शायद हमें अब कुछ न्याय मिलेगा, कुछ हमारा जो समस्याएं हल होंगी। एक वीडियो पहले वो देखते हैं, फिर मैं आगे आपसे बात करूंगा।
पार हो चुकी है। वो राहुल गांधी सर राहुल गांधी यहाँ पर आए हम लोग को मिलने के लिए। यहाँ का तकलीफ पूछने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अभी तक मोदी जी और मणिपुर सरकार सीएम बीरेन अभी तक यहाँ पर जिरीबाम पर एक दिन भी नहीं आए थे। हम लोग बहुत अफसोस है और राहुल गांधी जी यहाँ आकर हम लोग के बारे में कैसे चल रहा है, बच्चों लोग बच्चा लोग को भी पढ़ाई कैसे चल रहा है और आ, डॉक्टर पुलिस क्या क्या कमी है सब पूछती है। हम हम लोग भी बता चुकी है कि यहाँ पर सिक्योरिटी फोर्स बहुत कम है। ज़्यादा से ज़्यादा वो आ, पुलिस एक पुलिस स्टेशन में आ, पुलिसमैन रहना चाहिए, उससे भी कम है यहाँ पर। सिक्योरिटी ज़्यादा नहीं चाहिए हम लोग को, सब चाहिए फिर वो कमी फास्ट फिलअप करना चाहिए। पुलिस स्टेशन में कितना पर्सन रहना चाहिए पुलिसमैन, फास्ट उसको फिलअप करना चाहिए। उसके बाद सिक्योरिटी ज़्यादा यहाँ पर रखना चाहिए जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट में। और हम लोग के घर सब जला चुका है। मेन लमताई खुनो बोरोबेका सब डिवीज़न में हुआ है। हाँ, मेन अभी अभी भी वहाँ पर लोग, मेरा पति और छोटा छोटा बच्चा भी है, औरत भी है और आ, निकल नहीं पा रहा है यहाँ पर। वहाँ पर वहाँ पर जो कुकी मिलिटेंट है तो, तो घूम रहा है, सराउंडिंग में घूम रहा है, हमारा गांव के सराउंडिंग में घूम रहा है। हम लोग घर होके भी वहाँ पर गांव होके भी निकल नहीं पा रहा है, गांव गांव से निकल नहीं पा रहा है, लिपके में रह रहा है। ये कैसा न्याय है हम लोग का? हम लोग का घर से बाहर नहीं निकल सक रहा है। कुकी मिलिटेंट तो घूम रहा है, बाजार घूम रहा है, उनका उनका जो चाहे वो कर रहा है। हम लोग का घर चला के वो खुशी से रह रहा है। अभी तक कॉम्बिंग ऑपरेशन नहीं किया है वहाँ पर, वहाँ पर कॉम्बिंग ऑपरेशन नहीं किया है। वो उल्टा घर जला दिया जगह पर जाने के लिए सोच रहा है वहाँ पर।
देखिए, ये बड़ा दर्द है, मर्म है उस लेडी का। वो बता रही है कि उसके घर जला दिया गया, वो निकल नहीं पा रहे हैं, एक साल हो गया सर। बेहद शर्मनाक, बेहद ऐसा दृश्य है कि जो बार-बार जो ब्लेम होता है कि क्या मणिपुर हमारे देश के नक्शे पर है नहीं क्या? क्या कहिएगा सर? मतलब नहीं पहुंच पाते, नहीं उनको कोई अभी तक भी उनकी जो ठोर नहीं है, छोर नहीं है, वो राहत कैंपों में रहना। प्रतिक्रिया सर आप।
देखिए, जे वीरेंद्र सिंह हो, चाहे गृह मंत्री अमित शाह हो, चाहे माननीय मोदी जी हो, वास्तविकता में देखिए इनको शर्म आनी चाहिए। ये शर्मनाक है, कहना नहीं चाहिए, देश के लोकतांत्रिक रूप से चुने हुए नेता हैं, लेकिन इन लोगों को शर्म आनी चाहिए, कितने निकम्मे लोग हैं ये।
अपने इस महिला की बातें सुनकर जिस व्यक्ति की आँखों में आँसू ना आया हो, उसके बाद दिल नहीं।
बिल्कुल।
सोचिए, मैतीय समुदाय जो 80 परसेंट है मणिपुर के अंदर,
सर।
इतनी ज़्यादा कुकी लोगों से उसकी वेदना है, और यही बात अगर कुकी लोगों से करेंगे तो वो भी इसी वेदना से पीड़ित हैं।
जी जी।
यही कारण है कि मणिपुर के अंदर दोनों सीटें कांग्रेस जीती है, जिसकी कोई संभावना नहीं थी।
सर।
बीजेपी ने वहाँ पे आग लगवाने दी ही इसीलिए थी कि कुकी समुदाय के प्रति मैती समुदाय का और हिंदू और क्रिश्चियन करके वो हिंदुओं का वोट लेंगे और सीटें निकाल लेंगे। दोनों सीटें हार गए, क्योंकि मैं समाज के अंदर दर्द है, ये जो घृणा है जो इन लोगों ने ठूस ठूस के भरी थी लोगों के दिमाग में, अब धीरे धीरे देश की जनता को समझ में आ रहा है कि घृणा से देश बर्बाद हो जाएगा, समाज बर्बाद हो जाएगा, और ये हमारी देश की परंपरा नहीं है, हमारा देश टूट जाएगा। तो वास्तविकता यह है कि आज की तारीख में ये जो सत्ता में बैठे हुए लोग हैं, क्योंकि मेरी उम्र है मोदी जी के आसपास की है और अमित शाह से मैं उम्र में बड़ा हूँ, इसलिए मैं कह सकता हूँ कि ये निकम्मे लोग हैं, ये निकम्मी सरकार है, और ऐसी सरकार को वास्तविकता में पद में रहने का कोई अधिकार नहीं है। अगर अपने देश की जनता को, समाज को, और आप वहाँ जाके पूछ नहीं सकते, वो लेडी कह रही है पुलिस थाने में पुलिस नहीं है, खुलेआम जो है मिलिटेंट्स घूम रहे हैं, कोई कॉम्बिंग ऑपरेशन नहीं हो रहा है, घर जला दिए गए, मकान जला दिए गए, कैसा जीवन कल्पना करके देखिए। हम लोग यहाँ घर के अंदर बैठे हुए हैं और हमारे जितने भी सीमावर्ती इलाके हैं, चाहे वो लद्दाख हो, आज फिर वहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर के अंदर दो नौजवानों की शहादत हो गई।
सर।
एक नैन है यहाँ का, हरियाणा का है, एक लड़का जो है वो महाराष्ट्र का है, और बच्चे हैं छब्बीस छब्बीस सत्ताईस सत्ताईस साल के बच्चे। ये जो हरियाणा का बच्चा है, दो साल पहले इसकी शादी हुई है, और जो महाराष्ट्र का लड़का है उसके बेचारे की भी अभी छह महीने और आठ महीने पहले शादी हुई है। अरे किस प्रकार से क्या आप कहते हैं कि हमारे आतंकवादी हमले हमने रोक दिए और बड़ा कठोर प्रशासन है, हमने न्याय व्यवस्था सुधार दी। अरे हमारे देश के लोग और सीमावर्ती इलाके के लोग जिस प्रकार से परेशान हैं, आसाम के अंदर बाढ़ आई हुई है, चौबीस लाख लोग परेशान हैं, किसी को फुर्सत नहीं वहाँ चला जाए। केवल एक व्यक्ति है जो लीडर ऑपोजिशन भी है और जिसको सबसे ज्यादा प्रताड़ित किया गया है, और आज के तारीख में जहाँ भी दर्द है वहाँ राहुल गांधी पहुँच रहा है। तो राहुल गांधी को सौ सल्यूट करता हूँ, आशीर्वाद देता हूँ, और मैं कहता हूँ आज बुजुर्गियत में मैं देख रहा हूँ, मैं खुश हूँ कि कम से कम मेरे देश की बागडोर ऐसे युवाओं के हाथ में आनी चाहिए जो लोगों का दर्द समझें, जो दूसरे के दर्द पे ये ना कहे कि एक अकेला सब पर भारी।
बिल्कुल, बिल्कुल। अखिल सर एक चीज और भी है, ये जो असम में जो बाढ़ की समस्या है कोई पहली बार नहीं है सर, हर बार होता है। और आप बताइए कि सेंट्रल गवर्नमेंट या मोदी जी 10 साल में क्या-क्या बातें, क्या-क्या दावे करते हैं, कैसा विकास और विकास पुरुष और विष्णु के अवतार, तमाम उनको संज्ञाएँ दी जाती हैं, लेकिन हर बार वही ढाक के तीन पात, हर बार लोगों को घर बेघर होना पड़ता है, कोई रास्ता नहीं निकल सकता। ब्रह्मपुत्र जिस तरीके से रौद्र रूप दिखाती है, कुछ तो रास्ता निकाला जा सकता है ना। डबल इंजन है, फेल है वो।
नहीं देखिए, मैंने तो आजकल ये तो घर से कम निकलता हूँ और जहाँ निकलता हूँ तो उसी पुल के ऊपर से जाता हूँ जो 2014 के पहले का बना हुआ है।
सर। बहुत बढ़िया,
2014 के बाद बने हुए पुल के ऊपर से तो संजीव जी मैं गुजरता ही नहीं। अरे ये इनको सुझाव मत दीजिए, ब्रह्मपुत्रा के नाम पर पचास साठ हजार करोड़ रुपए खर्च कर देंगे, पुल धस जाएँगे, लोग मर जाएँगे।
बहुत सही सर।
इनसे कहिए कम का। हमारे संजीव जी बताता हूं, मैं इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ता था, हमारा एक मजाक हुआ करता था, एक रैगिंग में एक प्रश्न उठता था।
जी सर।
वो ये कहते थे कि यार ये बताओ तुम कितने घंटे नौकरी करोगे? तो उसने कहा साहब दस घंटे नौकरी करेंगे, आठ घंटे करेंगे। कहेंगे अगर तुम मान लो नौकरी करके काम न करो तो देश का ज्यादा फायदा होगा, अगर तुम आठ घंटे नौकरी करोगे देश का ज्यादा नुकसान होगा, दस घंटे करोगे और ज्यादा नुकसान होगा। ये वो लोग हैं।
सर सर सर
अगर ये पुल ना बनाए, अब आप सोचिए मुगलों के जमाने के पुल नहीं टूट रहे हैं,
बिल्कुल।
अंग्रेजों के जमाने के पुल नहीं टूट रहे हैं, 2014 के पहले के बनाए हुए पुल भी नहीं टूट रहे हैं और 2014 के बनाए हुए पुल रोज टूट रहे हैं।
बिल्कुल
अरे हर जगह घूसखोरी, हर जगह बेईमानी, हर जगह चंदागिरी, हर जगह चुनावी बॉन्ड, हर जगह पीएम केयर फंड, हर जगह पैसा पैसा पैसा। ले जाओ पैसा भैया, मेरे देश की गरीब जनता का खून तो मत चूसो।
बिल्कुल बिल्कुल। अखिल सर, संसद का सत्र खत्म हुआ, सप्ताह भर के आसपास होने जा रहा है। प्रधानमंत्री जी ने बहुत वक्त दिया और हम बेशक हमारी भारतीय टीम ने कमाल किया, विश्व कप जीत कर आई और बड़ा उनके लिए वक्त निकल गया। अब प्रधानमंत्री साहब ने उनको समय दिया, अब रूस की यात्रा पर है। क्या इन सब के पहले ये यात्रा नहीं बनना चाहिए थी? चाहे वो असम हो, चाहे वो आ, हाथरस जैसे जगह जहाँ 121 लोग मारे गए, ऑफिशियल 121 है, घूम रहे हैं खुले आप। मणिपुर है, नहीं है वक्त साहेब के पास। कितना ये भी शर्मनाक, बेहद शर्मनाक सर।
देखिए संजीव जी, एक चीज बताइए, हमारे देश की सनातनी परंपरा क्या है? हमारे पितामह ने, मेरे पितामह ने मुझको यह सिखाया, अगर किसी व्यक्ति के घर में सुख में ना जा पाओ
दुख में जाना चाहिए।
कोई बात नहीं, लेकिन दुख में जरूर जाना,
यस।
और दुश्मन के यहां भी दुख हो तो जरूर जाना, और सांत्वना देना, उसको गले लगाना, क्योंकि हमारी ये परंपरा है। और ये अपने को सनातनी कहते हैं, ये अपने को हिंदू कहते हैं, ये ढोंगे लोग हैं। जब हमारी पदक विजेता बेटी जीत के आई तो उन्होंने घर बुला के चाय पी ली और सेल्फी खिला ली, और जब वो सड़कों के अंदर घसीटी गई इन्होंने पूछा नहीं उनको, क्योंकि उन बेटियों का दुख था उस समय।
जब जब सुख होता है, जहाँ ये क्रिकेट जीत के आए, टी ट्वेंटी जीत के आए, उनके साथ इन्होंने चाय पी ली और सेल्फी खिंचा ली और अपनी बाइट दे दी और सब नाटक कर लिया। और जब मेरे हाथरस में लोगों के घर उजड़ गए, इनके पास फुर्सत नहीं है। आसाम के लिए फुर्सत नहीं है, मणिपुर के लिए फुर्सत नहीं है, इनको कहीं के लिए फुर्सत नहीं है, दुख के लिए फुर्सत नहीं है। तो दुख में आँसू पोंछने के लिए राहुल गांधी है और सुख में सेल्फी खिंचाने के लिए हमारे माननीय प्रधान सेवक जी हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। अ, सर एक चीज और भी है, देखिए देश में जो चल रहा है, हम आपने जो बातें की, जो सब स्टैंडर्ड जो हमारे यहाँ निर्माण हो रहे हैं, हमने देखा वो क्योटो में क्या स्थिति पैदा हुई, हम देख रहे हैं देश में जहां जहां हालात हैं, बिहार में हम देख रहे हैं और कहीं कोई हलचल नहीं है। अभी यही कहीं सरकारें यदि विपक्ष की होती तो वहां ईडी भी पहुंचती, सीबीआई भी पहुंचती, कहीं ओवरऑल क्या ध्वस्त सा हो गया पूरा सिस्टम, या तो मतलब मेरी मर्जी टाइप की स्थिति की जहां मतलब वही वॉशिंग मशीन मोदी जी वाली वो हालात हैं, बाकी हमें कुछ नहीं देखना है, हमने बांध लिया है अपने जो घोड़े को जैसे बांध दिया जाता है।
नहीं देखिए संजीव जी, मैं ये मानता हूं, जैसे आप ज्वालामुखी के सिद्धांत को समझें, आपको पता ही होगा, सबको, आपके श्रोता दर्शकों को पता होगा, अगर छोटे छोटे विस्फोट होते रहे और धरती के नीचे का दबाव निकलता रहे, ये अच्छा है।
सर, सर,
अगर ये दबाव बहुत ज्यादा इकट्ठा हो जाएगा और एकत्रित हो जाएगा, विस्फोट होगा और बहुत बड़ा ज्वालामुखी फटेगा। ये स्थिति है आज की तारीख। आज के तारीख में पिछले डेढ़ महीने के अंदर आपने देखा होगा, मैंने जो देखा है वो तो मेरे को पता है और आपको भी पता होगा, आपके दर्शक श्रोताओं को भी पता होगा, डेढ़ महीने के अंदर इतना ज्यादा परिवर्तन हो गया है समाज के और सोचने के ढंग में। डेढ़ महीने पहले तक कोई कल्पना नहीं कर सकता था कि Modi ji can be defeated. आज के तारीख में Modi ji is completely disintegrated, BJP is completely disintegrated, opposition united है और रूलिंग पार्टी डिसइंटीग्रेटेड है। लोगों के दिमाग में जो मेरे को प्रतिक्रियाएं मिला करती थी आज से डेढ़ महीने पहले और आज जो प्रतिक्रियाएं मिलती हैं, उनमें जमीन आसमान का अंतर है। क्योंकि लोगों के अंदर यह विश्वास जग गया है कि पिछली बार तो 15-20 परसेंट लोग ऐसे थे जो समझते थे कि मोदी जी को हराया नहीं जा सकता, इसलिए जाके उन्होंने मोदी जी को वोट दे दिया था। महाराष्ट्र इलेक्शन और हरियाणा इलेक्शन और बजट और झारखंड और जम्मू एंड कश्मीर, तेलुगु देशम पार्टी और जेडीयू केवल इन इलेक्शंस का वेट कर रही है। अगर महाराष्ट्र हरियाणा में देश की जनता ने बीजेपी को सत्ता मुक्त कर दिया और इंडिया अलायंस को बिठा दिया, दस दिन नहीं लगेंगे, सरकार गिर जाएगी।
बिल्कुल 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 देखा जा रहा है, वेट एंड वॉच है। सर नीट 24 लाख बच्चे, कोई फैसला नहीं। आप जो अब कम से कम ये तो ऐसे विषय है कि इस पे तो बड़ी बातें होनी थी, धर्मेंद्र प्रधान जी बड़ी आज वो चल रही है वहां सुनवाई, हर मामले में कोर्ट ही जाना पड़ेगा, कोई सरकार नाम की कोई कोई अपने स्तर पर कोई फैसला नहीं होगा।
आप परेशान होते रहिए, बाढ़ है तो परेशान होइए, यदि दंगे हो रहे हैं तो आप परेशान होइए, यदि मुझे सूट कर रहा है तो मैं खड़ा होऊँगा, आऊँगा, वरना मुझे कोई लेना देना नहीं। ऐसे हालात। अखिल सर।
देखिए, दो संस्थाएँ हैं जो सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट दायर कर रही हैं। एक जो ऑर्गेनाइजेशन जिसने नीट की परीक्षा कराई और एक सरकार, दोनों के एफिडेविट में विरोधाभास है।
विरोधाभास, यस।
एक कह रही है सब कोई हेराफेरी नहीं हुई, मतलब इतने लोग गिरफ्तार हो गए, चेक मिल गए, पोस्ट डेटेड चेक मिल गए, पैसे मिल गए, कहाँ इकट्ठे हुए थे, कहाँ पेपर रटाया गया था, सब पता चल गया, लेकिन झूठ के पराकाष्ठा देखिए कि कोई बेईमानी नहीं हुई। जैसे इन्होंने कोविड में कह दिया था कि ऑक्सीजन की कमी से कोई मौत नहीं हुई। अरे अपने को सनातनी कहते हैं, अपने को हिंदू कहते हैं, अरे इतनी धूर्तता और इतनी दुष्टता हमारे हिंदुत्व में नहीं, हमारे सनातन धर्म में नहीं। तो वास्तविकता यह है कि जनता को, हमारा काम है जनता को आगाह करना। ये ढोंगी हिंदू हैं, इन्हें हिंदुत्व से कोई लेना देना नहीं, इनको कुछ नहीं पता है, हमारी मूल भावनाओं का नहीं पता है, हमारे जो वसुधैव कुटुंबकम की भावना है, स्वामी विवेकानंद का भाषण इन्होंने नहीं सुना, इन्हें कुछ नहीं पता है। ये लोग देश को डिसइंटीग्रेट कर रहे हैं, ये देश को तोड़ रहे हैं और ऐसे लोग सत्ता में रहे देश टूट जाएगा, क्योंकि ये हर जगह कभी पेरियार के पीछे पड़ जाते हैं, कभी अंबेडकर के पीछे पड़ जाते हैं, कभी संविधान के पीछे पड़ जाते हैं, कभी मुसलमानों के पीछे, कभी सिखों के पीछे। ये किसी ना किसी से लड़ाई झगड़ा करना इनकी जो है चरित्र में शामिल हो गया है। अरे प्यार मोहब्बत से 142 करोड़ लोगों को हम पैंसठ साल रहते चले आए, प्यार मोहब्बत से रहे, कभी इस प्रकार का द्वेष नहीं हुआ। पिछले 10 साल के अंदर हमने केवल क्लेश देखा है, क्लेश देखा है और क्लेश देखा है।
बिल्कुल, बिल्कुल। एक चीज और भी है अखिल सर, हम ये देख रहे हैं राहुल गांधी जी का जो हम परिपक्वता या जो उनका अंदाज है, हम जिससे शुरू किया था कि वो बहुत प्रॉपरली मूव अपने बना रहे हैं, कर रहे हैं, जो जरूरत है इस वक्त देश को, देश की चिंता भी कर रहे हैं और अपने घर की भी चिंता कर रहे हैं। हमने वो गुजरात दौरा देखा, गुजरात में सर जो उनका वो एक निकल कर आया कि हम हमारे यहाँ दो प्रकार के घोड़े हैं, एक रेस का घोड़ा और एक शादी का घोड़ा। कितनी परिपक्वता भरा है, मतलब उन्होंने ये संदेश, निर्देश या कहीं कुछ संकेत दे दिए हैं कि मैं घर भी सुधार लूँगा, देश तो सुधारने की कोशिश है, जो मेरे जद में बस में है वो तो कोशिश कर ही रहा हूं, लेकिन मेरा पूरा ध्यान अपने घर को सुधारने की ओर भी है। और जो वक्त था शायद वो लौटाने या लौटने की कोशिश। और मुझे लगता है एक चीज और भी आपकी टिप्पणी चाहूँगा कि अकेला चना बाहर नहीं फोड़ सकता अखिल सर, इसमें जो बाकी लीडरान हैं वो अभी उस तरीके से रोल प्ले करते नजर नहीं आ पा रहे हैं। कांग्रेस के जो कभी थिंक टैंक्स या और भी थे वो उस तरीके का उनके मूव्स नहीं हो पा रहे, राज्यों में बड़ी बुरी स्थिति है। क्या इस पर आपकी ओवरऑल पर टिप्पणी हो?
देखिए, पहली चीज तो यह है कि जब राहुल गांधी ने कहा कि हम लोग बारात के घोड़े को दौड़ा देते हैं रेस में, तो मेरे ख्याल से उनके दिमाग में तीन लोग रहे होंगे।
रेस के। जी।
मैं कल्पना कर रहा हूं कौन लोग रहे होंगे।
जी।
एक तो गौरव वल्लभ रहे होंगे,
जी, जी, जी। सर।
एक रोहन गुप्ता रहे होंगे, एक राधिका खेड़ा रहे होंगे।
सर। सर।
अरे ये वो लोग, अरे भाई टे, टेलीविज़न, भाई हम आप संजीव जी आते हैं यहाँ पे बैठते हैं, हमें बड़ी प्रशंसा मिलती है, लोग हमारी वो कह देते हैं, गुणगान भी कर देते हैं हमारी वो, और उससे मुझे गलत
ट्रोल भी कर लेते हैं, ट्रोल ट्रो ट्रोल भी कर लेते हैं, दोनों हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दोनों चीज़ें करते हैं।
नहीं ट्रोल नहीं, ट्रोल तो यूट्यूब पे बहुत कम करते हैं, यहाँ तो ज्यादातर ऐसे लोग होते हैं जो दे, देशभक्त लोग हैं, जो देश को प्यार करते हैं, वो हम लोग ट्रोल होते हैं जब गोदी मीडिया में जाते हैं, यहाँ ट्रोल करते हैं कम लोग।
हाँ, मैं जी, हाँ, मैं जी। जी, जी, जी। <laughs> जी, जी।
लेकिन असली मुद्दा यह है, मुझे गलतफहमी ये हो जाए कि मैं इलेक्शन लड़ जाऊँ।
जी, जी, जी।
अरे इलेक्शन लड़ना और लोगों को घर बुलाना, उनको चाय पिलाना, उनको नाश्ता कराना, उनको सुनना, फिर उनको झेलना, उनकी बातों को सुनना, ये कोई साधारण आदमी का काम नहीं।
जी, जी, जी।
तो राहुल गांधी ने ये बात कही, तो ये जो लोग आते हैं टेलीविजन में, लगता है उनको बड़ी पॉपुलैरिटी है, इलेक्शन लड़ जाऊँ, जमानत जब्त हो जाती है, जो उनकी हो गई गौरव वल्लभ।
सर।
तो एक बात तो ये बिल्कुल स्पष्ट है। दूसरी बात यह है, देखिए मुझे किसी राजनीतिक नेता से या कांग्रेस के संगठन से या कांग्रेस से कुछ लेना देना नहीं। अरे संजीव श्रीवास्तव है ना, अखिल स्वामी है ना, sanjay sharma है ना, भाई जो हम लोग ध्रुव राठी है ना, रवीश कुमार है ना, अरे हम लाखों लोग जो संघर्ष कर रहे हैं, हमें क्या फायदा है, क्या मिलने वाला है?
कुछ
कभी कभी ट्रोल कर देते हैं लोग कि साहब पैसे के लिए आप करते होंगे। अरे भैया एक रुपल्ली के लिए नहीं करते, एक चाय नहीं पीते किसी से, केवल देश के लिए करते हैं, केवल देशभक्ति के लिए करते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
मरने से पहले इस देश को खुशहाल देखना चाहते हैं और मुसलमान और क्रिश्चियन और दलित और आदिवासियों को जिस प्रकार से उत्पीड़ित किया जाता है उससे हम दुखी हैं, इसलिए उसका विरोध करते हैं।
सर।
तो हम है ना, हम जागृत कर रहे हैं ना। अरे एक कांग्रेस का नेता पांच सौ एक हजार लोगों को जागृत कर रहा होगा, आप तो सैंतीस करोड़ व्यूज हैं आपके एक महीने में। चलिए उसमें रिपीटिशन होंगे, कुछ होंगे, तीन चार करोड़ लोग तो आपको देख रहे हैं ना,
सर।
पचपन लाख आपके सब्सक्राइबर्स हैं ना, बाकी सब यूट्यूब के मिला मिलीजिए तो पांच छह करोड़ उनके सब्सक्राइबर्स हैं ना, वो एक यूट्यूब तो देखते होंगे ना। तो हम वो काम कर रहे हैं जो लीडर्स को करना चाहिए।
बिल्कुल।
देशभक्ति के लिए हमें कोई किसी से कोई लगाव नहीं है। कांग्रेस कल सत्ता में आई और इंडिया गठबंधन सत्ता में आया और एमएसपी की गारंटी नहीं दी और अग्निवीर को नहीं हटाया और अडानी अडानी अंबानी के साथ कोई समझौता किया, इसी तरह हम गरियाएंगे, छोड़ेंगे नहीं।
उन्हें भी उन्हें भी हम ऐसे ही ऐसी जी। बिल्कुल। बिल बिल्कुल, बिल्कुल। हमारा तो हमारा तो आँखों में आँखें डाल के सवाल करना ही हमारा जो सूत्र वाक्य जो है उसी के तहत हम होते हैं।
बस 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 बस, ना कोई लाभ ना हानि, ना कोई मतलब है, ना कुछ किसी से लेना देना है, ना हमें कांग्रेस से लेना देना, ना भारतीय जनता पार्टी से, हमें भारत माता से लेना देना।
कोई हमें किसी से कोई लेना लेना देना। जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। मैं अंतिम सवाल करूँगा सर, मैं ये अब एक देश में परसेप्शन बन रहा है। पहले ये था कि मोदी नहीं तो कौन?
अब तो देखिए ना, आप देखिए पूरा का पूरा हम जो देख रहे हैं, बात कर रहे हैं, Social Media हो या और अकाउंट्स हो, पर राहुल गांधी के प्रति, और हम अभी आज मैंने असम में देखा सर, असम में कितनी लंबी एक कतार में खड़ी महिलाएँ, बच्चे, उनके प्रति आशान्वित आशा है कहीं, और वहाँ सरकार किसकी है? बीजेपी की सरकार है। हिमंत बिस्वा शर्मा आज तो उनके होश पाख्ता हो गए देख के, वो पूरी की पूरी लंबी कतारें लाइन से खड़े और लोग बड़े आतुर होकर मिल रहे हैं, बता रहे हैं, अपनी तकलीफें कर रहे हैं। तो आप शायद ये देश में एक बन गया है कि नहीं साहब, अकेले मोदी नहीं, अब कोई है जो देश को संभाल सकता है, चला सकता है। अंतिम टिप्पणी आप।
देखिए, चला सकता है वाली भावना मोदी जी के बारे में तो कोई नहीं कहेगा, लेकिन चलिए, मैं राहुल गांधी से एक अपेक्षा है, शायद उन्होंने ऐसा किया हो, बिस्किट्स के कुछ पैकेट ले गए हो, हिमंत बिस्वा शर्मा के जाके उसको भेज देना चाहिए कि पिछली बार बुरा मान गए थे, आपको नहीं खिलाया था, इस बार ये बिस्किट के पैकेट लाए वो आप खा लीजिए और उस बात को भूल जाइए। उस समय मैंने जिसे ठीक समझा था उसे बिस्किट खिलाया था, आपको नहीं खिलाया था, इस बार आपको खिलाता हूं।
नहीं, मैंने सर पूछा था मोदी नहीं तो कौन, मोदी के बाद कौन, वो एक उम्मीद आस
अरे महाराज संजीव जी, आप कैसा प्रश्न पूछ रहे हैं? आप बेटर हैं, sanjay sharma बेटर हैं, अखिल स्वामी बेटर हैं, हिंदुस्तान का कोई भी आदमी बेटर है। अरे हम कम से कम पांच ड्रेस तो दिन में नहीं बदलते। अरे हम कम से कम इतनी हमारे अंदर सनातनी भावना है कि हम दुखी के आंखों में आंसू होता है तो उसको पोंछने जाते हैं, और इतने डरपोक हम नहीं होते कि पचास किसान अगर काला झंडा दिखाएं तो कहें कि मुख्यमंत्री से कह देना मैं जीवित लौट आया। हम नौटंकी तो नहीं करते, पूजा करते हैं, अपने घर में करते हैं, कैमरामैन तो नहीं ले जाते। अरे anybody is better, Rajnath Singh is better, Nitin Gadkari is better, Akhilesh Yadav is better, Uddhav Thackeray is better, Didi is better, Stalin is better, everybody is better, और Rahul Gandhi is far better.
sir, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार अखिल सर, आपने पूरे जो मामला मसला और खासकर असम और मणिपुर में जो स्थितियां हैं और जो लोग पीड़ित परेशान हैं और उनके मरहम पहुंच, पहुंचने के लिए जो राहुल गांधी पहुंचे हैं, वो कहीं ना कहीं उनको एक राहत और एक ढांढस बना रही, कुछ निकल कर शायद आना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार सर। ये थे प्रोफेसर अखिल स्वामी साहब, जो हम दो बजे की हमारी चर्चा में जो विषय होते हैं उस पर आप अपनी बेबाक टिप्पणी, बेबाक राय प्रकट करते हैं। एक विश्लेषण पूरा का पूरा होता है। इसमें यही है कि आंसू पोंछना एक बड़ी बात है और लोगों को भूल जाना वो एक कठोर दिल ही कर सकता है, और शायद वही कुछ अभी दृश्य मणिपुर असम में बना हुआ है। नहीं निकल कर आ रहे हैं साहब, नहीं वो समय निकाल पा रहे हैं, उनको दुनिया जहान में जाने का वक्त है, लेकिन जो एक साल हो गया पूरा मणिपुर जाने के लिए उनके पास वक्त नहीं है। और जनता है, जनता सबको जानती है, देखती है, बूझती है, और उसने सबक मौका आता है सिखाती है, सिखाया है, और आगे भी कहीं ना कहीं ऐसे ही दृश्य और जो परिपक्वता है, हमारा लोकतंत्र जो परिपक्व है और जो मतदाता है वो ज़रूर दिखाएगा। इस चर्चा में इतना ही। हम फिर किसी नए विषय, किसी नई चर्चा के साथ आपके समक्ष उपस्थित होंगे। हमारा अनुरोध कि हमारे इस चैनल को लाइक कीजिए, Subscribe कीजिए और यदि ज्वाइन का बटन नहीं दबाए तो ज्वाइन का बटन भी ज़रूर दबाइए और हमारी इस चर्चा के वीडियो जो है उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर कमेंट ज़रूर कीजिए कि ये चर्चा आपको कैसी लगी। प्यार बनाए रखिए और देखते रहिए 4 PM news network. धन्यवाद, नमस्कार।